Hello friends, Competition Community में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम मध्य प्रदेश का भूगोल पढ़ रहे थे और इससे संबंधित ही वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को हल कर रहे थे। आज के हमारे वीडियो में मध्य प्रदेश के पठार से संबंधित, मध्य प्रदेश के गठन से संबंधित और मध्य प्रदेश की नदियों से संबंधित क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। तो चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ पे। हमारा पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य के जिलों के संबंध में असत्य कथन बताइए। देखिए, मध्य प्रदेश में जिलों का गठन आपने ऑलरेडी पढ़ लिया है, तो आपको पता है कि कौन सा जिला कौन से नंबर पे आता है। हम ऑप्शन पढ़ेंगे और क्वेश्चन को एलिमिनेट करेंगे। सिंगरौली जिला इक्यावनवा जिला, अलीराजपुर उनचासवां, आगर मालवा अड़तालीसवां, निवाड़ी तिरपनवा। देखो, सबसे पहले जो आपको पता है वो है निवाड़ी। निवाड़ी हमने कम से कम सौ बार रिपीट किया है कि निवाड़ी मध्य प्रदेश का बावनवा जिला है और सबसे नया जिला भी है। तो सबसे पहले आप निवाड़ी को देखिए कि फोर्थ नंबर जो है वो असत्य है, तो उसका मतलब है ये आपका आंसर हो सकता है। असत्य पूछ रहा है क्योंकि ना, क्योंकि ये तो बावनवा जिला है। ठीक, बात कर लेते हैं आगर मालवा की। आगर मालवा जो है वो अड़तालीसवां जिला यहाँ पर लिखा हुआ है, बल्कि ऐसा नहीं है। आगर मालवा जो है वो मध्य प्रदेश का इक्यावनवा जिला है, इस कारण से ये भी गलत हो जाएगा। तो ये है इक्यावनवा जिला। अलीराजपुर की बात करते हैं तो यहाँ पे लिखा है अलीराजपुर जो है वो उनचासवां जिला है, वहीं सिंगरौली इक्यावनवा जिला लिखा है। देखिए, जब इक्यावनवा जिला आगर मालवा है तो सिंगरौली कैसे हो जाएगा? तो सिंगरौली भी यहाँ पर सही होगा। सिंगरौली जो है वो पचासवां जिला है। अलीराजपुर की बात करते हैं तो अलीराजपुर बिल्कुल सही है, उनचासवां जिला है जो कि सत्रह सत्रह मई 2008 में बना था। और हमने याद किया था सत्रह से खतरा, और खतरा में जैसे ही होते हैं तो भगवान का नाम लेते हैं, अर्थात अली का नाम लेते हैं, तो इस कारण से ये जो है ये सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन के हिसाब से ये आपका ऑप्शन नंबर दो जो है वो सही होगा, बाकी सारे सही होंगे, ये गलत होगा। तो जिसमें एक, तीन और चार दिया हो, तो एक, तीन और चार दिया है ऑप्शन नंबर सी में, तो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए, अब हम जिलों को देख लेते हैं कौन सा जिला कहाँ पर स्थित था। अलीराजपुर मध्य प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला है, वहीं सिंगरौली मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला है। फिर आगर मालवा की बात करते हैं जो कि उज्जैन के ऊपर और राजगढ़ के बगल में है। निवाड़ी मध्य प्रदेश का सबसे नया जिला व बावनवा जिला है, जिसे अभी अभी बनाया गया है वर्ष 2018 में। इन दोनों के मध्य समय अंतराल कितना है? तो 30 मिनट समय अंतराल है।
किस संभाग के अंदर आते हैं ये सारे जिले? तो निवाड़ी जो है वो सागर संभाग के अंतर्गत आता है। वहीं आगर मालवा की जब हम बात करते हैं तो आगर मालवा जो है वो उज्जैन संभाग के अंतर्गत आता है। अलीराजपुर की जब बात करते हैं तो अलीराजपुर हमारा इंदौर संभाग के अंतर्गत आता है। सिंगरौली की जब बात करते हैं, सिंगरौली हमारा रीवा संभाग के अंतर्गत आता है। इस प्रकार से ये चारों जिले हमने देख लिए। प्रदेश के किस पठार को चंबल का उपाद्र प्रदेश कहा जाता है? चंबल नदी के बारे में आपने बहुत कुछ पढ़ा है कि इसका उद्गम इंदौर के महू से होता है। ये कौन सी पहाड़ी से निकलती है? जानापाव पहाड़ी से निकली है, विंध्याचल पर्वत श्रृंखला से निकली है। पॉइंट कौन सा है जहां से निकलती है? उसका नाम है वांगचू पॉइंट। लंबाई कितनी है? नौ सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर है। तो चंबल नदी का उपाद्र प्रदेश किसे कहा जाता है? नर्मदा सोन घाटी, बघेलखंड, बुंदेलखंड और मध्य भारत का पठार। इसका सीधा मतलब ये है, उपाद्र प्रदेश का मतलब ये होता है कि चंबल नदी जो है, मान लीजिए यहाँ से बह के जा रही है तो ये इस साइड पूरा बहती है, तो ऐसा कौन सा भाग है जहां पर ये सर्वाधिक अपरदन करती है और सबसे ज्यादा कहाँ पर बहती है, किस क्षेत्र पे बहती है मध्य प्रदेश के? तो ऑप्शन में चलते हैं नर्मदा सोन घाटी, यहाँ नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पे नर्मदा नदी और सोन नदी बहती है। बघेलखंड और बुंदेलखंड, देखिए बघेलखंड जो क्षेत्र है यहाँ तो हो ही नहीं सकता क्योंकि ये रीवा पन्ना छतरपुर वाला क्षेत्र है। ये वाला जो है बुंदेलखंड, ये पन्ना वाला क्षेत्र है। अब बात करते हैं मध्य भारत के पठार की, तो मध्य भारत का जो पठार है यहाँ पर चंबल नदी बहती है और यहीं पर स्थित मुरैना जिले में चंबल नदी सर्वाधिक अपरदन करती है और जिसके कारण से बीहड़ों का यहाँ पर निर्माण हो गया है। इसको एक बार मैप में देख लेते हैं हम। ये मैप है आपका, तो अगर आप अच्छे से देखेंगे गौर से तो ये पूरा हिस्सा आपका मालवा का पठार है। और चंबल नदी कहाँ से निकलती है? यहाँ से निकलती है, इंदौर से। और इंदौर के महू से निकल कर ये ऊपर की तरफ जाती है और यहाँ से मध्य भारत के पठार में मुरैना होते हुए ये यमुना में जाकर मिल जाती है। तो हम देखते हैं कि सबसे ज्यादा अपरदन जो करती है वो यहाँ मध्य भारत के पठार के पास में सर्वाधिक अपरदन करती है। मध्य प्रदेश में सहरिया जनजाति किस पठार में निवास करती है? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। जब हमने पठार पढ़ा था तो उस तरफ में हमने देखा था कि सहरिया जनजाति मध्य प्रदेश के किस पठार में निवास करती है। बुंदेलखंड, बघेलखंड, नर्मदा सोन घाटी, मध्य भारत का पठार। ये सोन है ना, मध्य भारत का पठार। देखिए इसका सीधा सीधा आंसर हो जाएगा। जब सहरिया जनजाति की बात करते हैं तो यह वही जनजाति है जो कि कत्था निकालने का कार्य करती है और यह मध्य भारत के पठार में निवास करती है सर्वाधिक। इसके अलावा हम बात कर लें कि नर्मदा सोन घाटी में कौन सी जनजाति, तो आपको यहाँ पे गोंड जनजाति बहुत ज्यादा मिलती है।
मध्य प्रदेश के कुल सोयाबीन उत्पादन में सर्वाधिक सोयाबीन का उत्पादन किस पठार से होता है? देखिए, हमने पहले ही पता पढ़ा है कि भारत में लगभग 80 प्रतिशत सोयाबीन जो है भारत का, वो मध्य प्रदेश से आता है। और मध्य प्रदेश के अंदर सबसे ज़्यादा सोयाबीन जो है वो इंदौर, उज्जैन आदि क्षेत्रों से आता है, अर्थात मालवा के जिलों से आता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका मालवा का पठार। किस नदी की घाटी गहरे खड्ड भूमि के लिए विख्यात है? इसका आंसर हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा है कि कौन सी नदी जो सबसे ज्यादा अपरदन करती है। ऑप्शन है नर्मदा, चंबल, सोन और ताप्ती। देखिए, नर्मदा नदी की बात की जाए तो यह मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहलाती है और इसे मध्य प्रदेश की जीवित नदी नदी का दर्जा भी दिया गया है। सोन नदी की बात करते हैं, सोन नदी मध्य प्रदेश के अनूपपुर अमरकंटक से निकलती है और इसके बाद आगे चलकर गंगा में मिल जाती है। ताप्ती नदी की बात करते हैं तो ताप्ती बैतूल के मुल्ताई से निकलती है। वहीं चंबल नदी की बात करते हैं तो यह इंदौर से निकलती है और ये आगे चलकर ही बड़े-बड़े खड्डों का निर्माण करती है, जिन्हें बीहड़ कहा जाता है। किस जिले में करती है? तो सर्वाधिक ये करती है मुरैना जिले में। चंबल को मध्य भारत के पठार की जीवन रेखा भी कहा जाता है। निम्न में से कौन सा जलप्रपात नर्मदा नदी पर स्थित नहीं है? कपिल धारा, दुग्ध धारा, भालकुंड और भेड़ाघाट। देखिए, कपिल धारा की बात करते हैं तो ये नर्मदा नदी पर स्थित है, कहाँ पर है? तो अनूपपुर में है या अमरकंटक पे है। दुग्ध धारा की बात करते हैं तो ये भी नर्मदा पर स्थित है। भेड़ाघाट जबलपुर में स्थित है और नर्मदा नदी पर ही स्थित है। भालकुंड जलप्रपात जो है यह नर्मदा नदी पर स्थित नहीं है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी गलत होगा, तो यही आपका आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए, ये है हमारे पास जलप्रपात कौन-कौन से नर्मदा नदी पर स्थित है। देखिए, अनूपपुर से नर्मदा नदी निकलती है तो यहाँ पर दो जलप्रपात बनाती है, एक है कपिल धारा जलप्रपात और दूसरा है दुर्वासा जलप्रपात, और जिसे ही दुग्ध धारा जलप्रपात भी कहा जाता है। इसके बाद आगे चलती है और धुआंधार जलप्रपात बनाती है जबलपुर में, और आगे आती है और खंडवा में बनाती है मंधाता जलप्रपात और खरगोन में बनाती है सहस्त्रधारा जलप्रपात। इस प्रकार से नर्मदा नदी कुल मिला के छह जलप्रपातों का निर्माण करती है। एक हो गया कपिल धारा, दूसरा हो गया दुग्ध धारा या फिर दुर्वासा जलप्रपात, फिर हो जाएगा हमारा भेड़ा घाट, फिर हो जाएगा हमारा मंधाता और सहस्त्रधारा जलप्रपात। निम्नलिखित में से कौन सी नदी चंबल में नहीं मिलती है? शिप्रा, पार्वती, काली सिंध और बेतवा नदियां। अब आपको इसके लिए चंबल नदी का अपवाह तंत्र पता होना चाहिए कि चंबल नदी कैसे कैसे बहती है और इसमें कौन कौन सी नदियां आकर मिलती हैं। देखिए मैप में चलते हैं।
ये है चंबल नदी। तो यहाँ से आप देख रहे हैं ये चंबल नदी इंदौर से उद्गमित हो रही है और ये ऊपर की तरफ बहते हुए राजस्थान में बहते हुए मध्य प्रदेश के मुरैना के पास अपर्दन करके आगे चल के यमुना नदी से मिल जाती है। तो इसमें मुख्यतः जो नदियां मिलती हैं वो है शिप्रा नदी, फिर है काली सिंध नदी और फिर है पार्वती नदी, और ऊपर से एक छोटी नदी जिसका नाम है बनास नदी वो आके मिल जाती है। तो शिप्रा, पार्वती, काली सिंध नदी और बनास नदी। तो बेतवा नदी जो है वह मध्य प्रदेश में चंबल नदी में नहीं मिलती है। तो बेतवा नदी नहीं मिलती तो ऑप्शन नंबर आपका सी जो है वो सही हो जाएगा। वैसे यहाँ पे डी होना चाहिए था और साइड सी होना चाहिए था, ठीक है। तवा किस नदी की सहायक नदी है? तवा किस नदी की सहायक नदी है? ताप्ती, पार्वती, नर्मदा और महानदी। देखिए तवा नदी जो है ना वो नर्मदा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। नर्मदा की टोटल इकतालीस सहायक नदियां हैं। एक तरफ से 21 सहायक नदियां मिलती हैं, दूसरी तरफ से 22 सहायक नदियां मिलती हैं। मध्य प्रदेश में नर्मदा में दूधी, शेरी, हथनी ऐसी बहुत सारी नदियां मिल, आकर मिलती हैं जो कि छोटी बड़ी अलग-अलग आकारों की हैं। भेड़ाघाट पर कौन सा जलप्रपात स्थित है? अभी हमने इस क्वेश्चन के बारे में बात की थी। धुआंधार, कपिलधारा, दुग्धधारा, चचाई जलप्रपात नर्मदा नदी पर स्थित है यह जलप्रपात। संगमरमर की चट्टानें पाई जाती हैं यहाँ पर, यह जबलपुर में स्थित है। इसका आंसर होगा धुआंधार जलप्रपात, ऑप्शन नंबर ए। बेतवा नदी के किनारे स्थित शहर है ओरछा, मंडीदीप, उज्जैन और मुरैना। देखिए उज्जैन की सीधी बात कर ले तो उज्जैन जो है वो शिप्रा नदी के किनारे स्थित है, जहाँ पे महाकालेश्वर का मंदिर भी है। महाकालेश्वर मंदिर की बात करेंगे तो आपको पता होगा कि महाकालेश्वर मंदिर जो है वो दक्षिण मुखी मंदिर है। इसके साथ ही साथ में यह शिप्रा नदी के किनारे स्थित है। भगवान शिव जी के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है और मध्य प्रदेश ऐसा राज्य है जहाँ पर दो ज्योतिर्लिंग है, एक महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग हो गया, दूसरा ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग। मंडीदीप की बात करते हैं तो मंडीदीप जो है वो औद्योगिक केंद्र है। किस जिले का? रायसेन जिले का। और इस औद्योगिक केंद्र में ऑप्टिकल फाइबर कारखाना स्थित है, जिसके लिए यह बहुत ज़्यादा फेमस है। मुरैना की बात करते हैं तो मुरैना जो है वो चंबल संभाग का जिला है और यहाँ पर सर्वाधिक अपरदन हुआ है चंबल नदी के द्वारा। इसके साथ ही में मुरैना में लिंगानुपात बहुत ज़्यादा कम है और मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला भी है। तो इसका आंसर होगा ओरछा। ओरछा बेतवा नदी के किनारे स्थित है। कहाँ आता है? तो ये आता है सागर संभाग के अंतर्गत, एक तहसील है निवाड़ी जिले की।
बाण सागर बाँध कौन सी नदी पर बना हुआ है? नर्मदा, सोन, ताप्ती और तवा। देखिए, बाण सागर बाँध की बात हो रही है। नर्मदा की बात करते हैं तो नर्मदा नदी पर बाण सागर बाँध नहीं बना हुआ है। सोन नदी, ताप्ती नदी और तवा नदी। तो ताप्ती नदी और तवा नदी काफी छोटी नदियाँ हैं। यह सोन नदी पर बना हुआ है बाण सागर बाँध। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। ताप्ती नदी का उद्गम स्थल मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? होशंगाबाद, बैतूल, मंडला और जबलपुर। देखिए, होशंगाबाद की बात करते हैं तो होशंगाबाद जो है यह वह स्थल है जहां पे पचमढ़ी स्थित है। पचमढ़ी, और पचमढ़ी वह मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन भी है, इसे सतपुड़ा की रानी भी कहा जाता है। मंडला जिले की बात करते हैं तो मंडला जिला वह जिला है जहां पे बंजर नदी और नर्मदा नदी बहती है और नर्मदा नदी एकमात्र ऐसा जिला है जिसे तीनों ओर से घेरे हुए हैं। बैतूल की बात करते हैं तो बैतूल जिले से ही ताप्ती नदी का उद्गम होता है, तो आपका ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। जबलपुर की बात करते हैं तो यहाँ पर मुख्यतः नर्मदा नदी बहती है। देखो, ये है ताप्ती नदी का उद्गम स्थल। बैतूल से ताप्ती नदी का उद्गम स्थल होता है। इसके बाद यह खंडवा जिले में बहती है और फिर बहती है बुरहानपुर जिले में। ताप्ती नदी के ऊपर दो बांध बने हुए हैं। पहला बांध है पारस डोह बांध और दूसरा है चंदूरा बांध बैतूल। नर्मदा नदी की मध्य प्रदेश में कुल लंबाई कितनी है? देखिए, जब नर्मदा नदी की बात करते हैं, ऑप्शन देखिए दस इकहत्तर, दस पचहत्तर, दस सतहत्तर, दस बहत्तर। नर्मदा नदी की कुल लंबाई तेरह बारह किलोमीटर है। इसमें यह तीन राज्यों में बहती है, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और लास्ट में गुजरात। अब इन तीन राज्यों में सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में बहती है, जो कि है दस सतहत्तर किलोमीटर। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी मध्य प्रदेश में नहीं बहती है? महानदी, ताप्ती, नर्मदा और कृष्णा। महानदी, ताप्ती, नर्मदा और कृष्णा बहुत इजी आंसर है, आपको पता है। नर्मदा को पहले ही एलिमिनेट कर दीजिए क्योंकि प्रदेश की जीवन रेखा है। ताप्ती निकलती है बैतूल से, तो ये भी अलग हो गया। महानदी और कृष्णा बचा। देखिए, महानदी मध्य प्रदेश से डायरेक्ट तो नहीं बहती, लेकिन महानदी की सहायक नदियां मध्य प्रदेश में बहती हैं। इस कारण से आपका आंसर हो जाएगा डी। जब क्वेश्चन आपको समझ में ना आए और आंसर आपको ना बने तो आपको ऑब्जेक्टिव के हिसाब से चलना है कि ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछ क्या रहा है और आपको ऑप्शन क्या-क्या दिए गए हैं। अगर आपको ऑप्शन महानदी और कृष्णा है तो आपको पता है कृष्णा दक्षिण में बहती है और महानदी तो फिर भी छत्तीसगढ़ के पास में है, इस कारण से मध्य प्रदेश की कुछ सहायक नदियां इसमें आकर मिलती हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही आंसर होगा।
निम्नलिखित में से कौन सा बाँध नर्मदा नदी पर नहीं है? बरगी बाँध, इंदिरा सागर बाँध, ओमकारेश्वर बाँध और बाण सागर बाँध। देखिए, बरगी बाँध जो है वो मध्य प्रदेश में बरगी और नर्मदा नदी की परियोजना पर बना हुआ है, मिलने पर, जो कि जबलपुर में स्थित है। इंदिरा सागर बाँध की बात करते हैं तो यह भी नर्मदा नदी पर ही है। ओमकारेश्वर बाँध की बात करते हैं तो यह खंडवा ज़िले पे है, नर्मदा नदी पर स्थित है। बाण सागर बाँध की बात करते हैं तो यह नर्मदा पर नहीं है बल्कि सोन नदी पर है और सोन नदी का उद्गम भी अमरकंटक से ही होता है और बाद में आगे चलकर यह नदी गंगा में मिल जाती है। चंबल नदी कहाँ से निकलती है? महू के निकट जानापाव पहाड़ी से, धार की पहाड़ियों से, काकरी बर्डी इंदौर की पहाड़ी से, रतलाम के पास से। इसका आंसर हम बहुत बार देख चुके हैं, इसका आंसर आपको ऑलरेडी पता होगा, ऑप्शन नंबर ए, महू के निकट जानापाव पहाड़ी से। बात कर लेते हैं, यहीं पे आपको पता होगा मामा टाट्या भील की समाधि स्थित है महू में, यहीं पे पाताल पानी जलप्रपात भी स्थित है। यहाँ पर एक हेरिटेज ट्रेन चलती है पर्यटकों के लिए और यहाँ पे बहुत सारे छोटे, बहुत सारे बंदर मिलते हैं आपको और पर्यटन स्थल के रूप में एक अच्छा स्थल है ये। मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी ऑप्शन है नर्मदा, पार्वती, चंबल, बेतवा। देखिए नर्मदा की बात करेंगे तो आपको पता है कि तेरह बारह किलोमीटर के साथ प्रदेश की सबसे लंबी नदी है। चंबल नदी की बात करेंगे तो नौ सौ पैंसठ किलोमीटर है इसकी लंबाई। ताप्ती और बेतवा छोटी छोटी नदियाँ हैं, तो इस कारण से आपका आंसर हो जाएगा option number A Narmada. Chachai जलप्रपात किस ज़िले में स्थित है? सीधी, सतना, रीवा और दतिया। चचई जलप्रपात प्रदेश का पहला जलप्रपात है, मतलब प्रथम स्थान रखता है ऊंचाई के आधार पर, और यह मध्य प्रदेश के रीवा ज़िले में स्थित है। यहीं पे बहुटी, केवटी और चचई तीनों जलप्रपात स्थित हैं। चंबल, सिंध, बेतवा, केन नदियाँ उत्तर की ओर बहती हैं और किस नदी से मिल जाती हैं? आपको इसका आंसर देना है। गंगा, ताप्ती, गोदावरी और यमुना। देखिए जब हम बात करते हैं गंगा नदी की तो आपको पता है गंगा में मध्य प्रदेश से केवल सोन नदी मिलती है, तो इस कारण से ये आंसर तो हो नहीं सकता। ताप्ती नदी दक्षिण की तरफ बहती है तो ये आंसर भी नहीं हो सकता। आंसर आपका यमुना या फिर गोदावरी, और गोदावरी दक्षिण भारत में बहती है, इस कारण से ये भी आंसर नहीं, तो आंसर होगा आपका Yamuna, option number D. Map में देख लेते हैं, देखिए, बात हो रही थी चंबल, सिंध, बेतवा और केन। बेतवा, सिंध और केन नदी आपकी बनी है ये। अगर आप गौर से देखेंगे तो ये चारों की चारों नदियाँ यमुना नदी में जाकर मिलती। देखिए, चंबल यहाँ से यमुना में जाकर मिल रही है, फिर आपको दिखाई देगा सिंध जमुना में जाकर मिल रही है, बेतवा जमुना में मिल रही है और केन नदी भी जमुना में ही मिल रही है। तो ये चारों नदियाँ जमुना में मिल जाती है। तो इस कारण से यमुना नदी आपका आंसर होगा आंसर नंबर डी। कपिल धारा झरना किस नदी पर स्थित है? अर्थात कपिल धारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है, ये हम देख चुके हैं। नर्मदा, ताप्ती, सोन और Shipra. Option number A Narmada आपका सही हो जाएगा। अमरकंटक महत्वपूर्ण नदियों का स्रोत है। एक, तीन, दो और छह। क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि अमरकंटक जो है यहाँ से कितनी महत्वपूर्ण नदियों का उद्गम हुआ है। तो आपको पता है अमरकंटक से सबसे पहले नर्मदा का उद्गम हुआ है। नर्मदा का उद्गम अमरकंटक, पुष्पराजगढ़, सरस्वती सरोवर, नर्मदा कुंड। वहीं इसी के साथ में यहाँ पर सोन नदी का उद्गम भी हुआ था और हुआ था जोहिला नदी का उद्गम। देखिए, आपको एक इंटरेस्टिंग सी स्टोरी सुनाते हैं जिससे आपको चीजें और भी ज्यादा क्लियर हो जाएँगी। हुआ क्या था, एक समय की बात है, इक्ष्वाकु वंश की कन्या थी माता नर्मदा और नर्मदा का विवाह तय हुआ राजा सोनभद्र के साथ में। होता क्या था पहले के समय में कि राजा महाराजाओं को अपने जो विवाह जिनसे तय हो जाता था उनको देखने की अनुमति नहीं होती थी, वो विवाह के बाद ही एक दूसरे का चेहरा देखते थे। तो यहाँ पर क्या हुआ, जो माता नर्मदा थी वो रहती थी अनूपपुर में और वहीं जो राजा सोनभद्र थे वो काफी दूर रहा करते थे। तो माता नर्मदा का जब विवाह सोनभद्र के साथ तय हुआ तो इनको इच्छा हुई अपने पति को समझने की और देखने की। तो उन्होंने अपनी दासी से कहा कि दासी जोहिला, तुम जाओ और सोनभद्र को मेरा संदेश देकर आओ। दासी जोहिला भी तैयार हो गई, पर उसने कहा महारानी मैं ऐसे इन कपड़ों में जाऊँगी, दासी के कपड़ों में आपका कैसा रहेगा, अच्छा नहीं लगेगा, आपके ऊपर बात आएगी कि आपकी दासी हूँ और ऐसे जा रही हूँ। तो इस कारण से माता नर्मदा ने अपने कुछ वस्त्र और आभूषण जोहिला को दिए। जोहिला ने उन आभूषणों और वस्त्रों को धारण किया तो वह भी सुंदर लगने लगी। अब माता नर्मदा की दासी तो सुंदर तो होना तय था, माता नर्मदा तो विश्व सुंदरी हैं। तो जब जोहिला सोनभद्र के पास पहुँची और माता नर्मदा का संदेश उनको देने ही वाली थी तो सोनभद्र को लगा माता नर्मदा स्वयं चलकर आ गई। तो सोनभद्र ने उनसे पूछा, नर्मदा हो आप? तो जोहिला को उनका आंसर देते नहीं बना और उसने तुरंत सर ऐसे हिला दिया कि हाँ मैं ही नर्मदा हूँ। अर्थात हम ये समझ सकते हैं कि सोनभद्र बहुत ज़्यादा सुंदर थे, तो इस वजह से जोहिला का मन डोल गया और उसने माता नर्मदा के अधिकार को अपना अधिकार बनाना चाहा। तो इस प्रकार से जोहिला और सोनभद्र एक साथ रहने लगे।
काफी समय बीत गया, जिसके बाद नर्मदा माता को लगा कि जोहिला अब तक नहीं आई, 10-15 दिन हो गए, तो जाके देखा जाए। और नर्मदा माता जैसे ही सोनभद्र और जोहिला से मिलने गई कि वहाँ पे क्या हो रहा है, तो उन्होंने सोनभद्र और जोहिला दोनों को प्रेम प्रसंग में लिप्त पाया। तो हुआ क्या, देखिए यहाँ पे सोन है और यहीं पे जोहिला है, और माता नर्मदा यहाँ से गई मिलने के लिए, देखने के लिए कि क्या हो रहा है। और जैसे ही उन्होंने देखा कि ये लोग तो दोनों साथ में हैं और खुश भी हैं, माता नर्मदा का हृदय टूट गया। और जैसे ही उनका हृदय टूटा, वो समझ गई कि उनको धोखा मिला है, तो वो वहीं से उल्टे पांव वापस आ गई और उल्टे पांव नदी बनकर वापस आई, नदी बनकर बह गई। तो इस कारण से यह कहा जाता है कि नर्मदा एकमात्र ऐसी नदी है जो कि धारा के विपरीत बहती है। और इसी के बाद जो जोहिला और सोन थी, तो सोन जो है वो भी नदी का रूप धारण करके दूसरी तरफ में बह गए, नर्मदा की दूसरी तरफ में। वहीं जोहिला कुछ दूर नर्मदा नदी को मनाने के लिए आई, नर्मदा माता को मनाने के लिए आई, लेकिन जब वो नहीं मानी तो वो फिर वापस पलटकर सोन के पास जाकर आगे जाकर सोन से मिल जाती है। तो इस हिसाब से आपको ये भी याद रहेगा कि कौन-कौन सी नदी किस दिशा की ओर बहती है, और ये स्टोरी आपको थोड़ा सा याद दिलाती रहेगी कि क्या असल में हुआ था। सिर्फ कहानी है, किंवदंतियां हैं ये, आप सच्चाई मान भी सकते हो नहीं भी मान सकते, लेकिन ये आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो जाती है कि आपको याद रहेगा कि अमरकंटक से तीन नदियों का उद्गम हुआ था। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। कौन-कौन सी नदियां? एक हो जाती है हमारी नर्मदा नदी, दूसरी हो जाती है सोन नदी और तीसरी हो जाती है जोहिला नदी। ठीक, इसके अलावा आपको ये भी याद रहेगा कि नर्मदा नदी एकमात्र ऐसी नदी है जो पश्चिम से पूर्व की ओर बह रही है, पश्चिम से सॉरी पूर्व से पश्चिम की ओर बह रही है। नर्मदा नदी पूर्व से पश्चिम की ओर बह रही है। और इसके अलावा जो सोन नदी है वो हमें दिखाई दे रही कि पूर्व की तरफ बह रही है, वहीं जोहिला जो है थोड़ा पश्चिम की ओर आती है, थोड़ा पश्चिम की ओर आती है और फिर पूर्व की ओर बहने लगती है। तो इस प्रकार से इन तीनों नदियों की आपको दिशा भी याद रहेगी। अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम। पांडव फॉल्स खालिस्तान में निहित है, मतलब ये पूछ रहा है कि पांडव जलप्रपात जो है, पांडव जलप्रपात कहाँ स्थित है? सीधा सीधा क्वेश्चन इसका यह है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान, घुघुआ राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान और माधव राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। पांडव जलप्रपात जो है वो पन्ना जिले में स्थित है, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान के भीतर में। नर्मदा नदी अपने उद्गम स्रोत अमरकंटक से निकलती है, पचमढ़ी से निकलती है, भेड़ाघाट से निकलती है, चित्रकूट से निकलती है। सीधी सी बात है, नर्मदा नदी अमरकंटक से निकलती है। रजत जलप्रपात भारत के किस स्थान में स्थित है? रजत का मतलब क्या होता है? रजत, रजत जो होता है उसको चांदी, चांदी या फिर सिल्वर को ही रजत कहा जाता है। रजत जलप्रपात मध्य प्रदेश के किस स्थान पर है? तो यह होशंगाबाद जिले के अंतर्गत है, आपको याद होना चाहिए, होशंगाबाद जिले के अंतर्गत है। कहाँ स्थित है? सागर, जबलपुर, पचमढ़ी और रीवा। देखिए होशंगाबाद जिले के अंदर जो रजत जलप्रपात है ये पचमढ़ी पे स्थित है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। जबलपुर में तो धुआंधार प्रसिद्ध है, रीवा में केवटी, बहुटी, चर्ची ऐसे जलप्रपात प्रसिद्ध हैं। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमारी आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो तो आप बिल्कुल हमसे पूछ सकते हैं, और हमारी क्लास में भी आप आराम से पहले जाके क्लास देखिए, उसके बाद क्लास देखने के बाद ही आप एमसीक्यू लगाइए, जिससे आपके लिए और ज़्यादा आसान होगा और आपको समझ में आएगा कि आप कितनी ज़्यादा चीज़ों को ऑब्जर्व कर पा रहे हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।